Government of India military of defence college of military engineering Pune भर्ती 2023। यानी कि दोस्तों आप सभी को बताएंगे कि Indian Army की ओपन रैली भर्ती निकल के आ चुकी है। कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे, सारी कुछ जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। कैसे फॉर्म को अप्लाई करना होगा, इस भर्ती में एजुकेशन क्या यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका कितना मांग गया है, इस भर्ती में एज लिमिट आपकी क्या मांगी गई है, टोटल कितने पोस्ट पर ये भर्तियां निकाली गई हैं, कुल कितने पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, ये सभी आप सभी को बताएंगे दोस्तों। फॉर्म को कैसे अप्लाई करना होगा, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल Notification जारी हो चुका है। आप सभी को सारी कुछ जानकारी इस वीडियो में देंगे दोस्तों। यहाँ पे आप ऑफिशियल Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि सी एन यानी कि सी एम ई पुणे भर्ती 2023। यहाँ पे इस भर्ती की इंपॉर्टेंट लिंक के बारे में आपको बताएंगे, यानी कि कैसे फॉर्म को अप्लाई करना होगा, तो आप ऑफिशियल Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे। जो कि अगर आप Indian Army के किसी भी भर्ती में अगर आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो उस फॉर्म का यानी कि उस रजिस्ट्रेशन का आपका यहाँ पे नंबर लगेगा। आप यहाँ से सिंपली सीधा लॉगिन कर पाएंगे। अगर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन यानी कि नया रजिस्ट्रेशन आपने Indian Army में पहले कभी अप्लाई यानी कि फॉर्म को कभी अप्लाई नहीं किया है तो यहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। इंपॉर्टेंट डेट आपको बताएंगे तो आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि इस भर्ती का इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में आप सभी को बताएंगे दोस्तों, जो कि ये भर्ती चार फरवरी 2023 से इस भर्ती का स्टार्टिंग डेट फिक्स कर दिया गया है। कुल कितने पदों पर ये भर्ती निकाली गई है, कौन-कौन से पद के नाम हैं, यहाँ पे आप सभी को बताएंगे दोस्तों। अकाउंटेंट के पदों पर भर्ती निकाली गई है। मैकेनिक्स के पदों पर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जो कि सीनियर मैकेनिक्स के पदों पर भर्ती निकाली गई। इसी के लिए यानी कि इसी पदों के बारे में आप सभी को सारी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। आइए बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप सभी को सबसे पहले बताएंगे कि इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करना होगा, टोटल पोस्टें कुल कितने पदों पर निर्धारित की गई हैं, आप सभी को यहाँ पे बताएंगे। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे पोस्ट नेम के बारे में, तो आप यहाँ पे Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि L D C M T S के पदों पर भर्ती निकाली गई है। M T S various group D post के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है दोस्तों। पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बात कर ली जाए तो आपको यहाँ बताएंगे, जो कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर भर्ती निकाली गई है, यानी कि एम टी एस के पदों पर भर्ती टोटल और टोटल उनचास पदों पर निकाली गई है। लोअर डिफेंस क्लर्क यानी कि एल डी सी के पदों पर जो कि चौदह पोस्ट पर भर्तियां निकाली गई हैं। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि लेस्कर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, इनके टोटल और टोटल तेरह पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के पदों पर टोटल एक पदों पर भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सीनियर मैकेनिक्स के पदों पर दो पदों पर यानी कि टोटल दो पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं।
मैकेनिक यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, मैकेनिक मिंडर के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है यहाँ पे एक पदों पर आप देख पा रहे होंगे असिस्टेंट के टोटल और टोटल तीन यहाँ पे, और सौ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे स्टोर कीपर यानी कि स्टोर कीपर के दो पदों पर भर्तियाँ टोटल और टोटल निकाली गई हैं। आप यहाँ पे Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे। सिविलियन मोटर डिफेंस यानी कि आप सभी को बता दें कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट आपको भर्ती के लिए अप्लाई करना होगा। टोटल इसमें दो पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं दोस्तों। आप यहाँ पे Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे। इसी प्रकार से आप सभी के लिए सेंट मेकर, कुक और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि मल्टर के पदों पर भर्ती निकाली गई है। वर्क यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वुड वर्कर के पदों पर भर्ती यानी कि वर्किंग के पदों पर भर्ती निकाली गई है दोस्तों। इसी प्रकार से आप सभी के लिए काफ़ी पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पे आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे। इस भर्ती में आप सभी को सैलरी कितना दी जाएगी तो ये भी आप सभी को बताएंगे, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन यानी कि इकसठ से जो भर्ती में सैलरी आप सभी को दी जा रही है उसी के माध्यम से यानी कि सातवें वेतन के माध्यम से आपकी सैलरी भी बढ़ा दी जाएगी। कितनी सैलरी आप सभी को मिलेगी ये भी आप सभी को बताएंगे दोस्तों। आइए सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर ली जाए तो आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि मल्टी यानी कि मल्टीटास्किंग के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसके लिए सिंपल और सिंपल दसवीं के पास भी कैंडिडेट अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। साथ में आईटीआई का सर्टिफिकेट भी आप सभी के पास होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे एलईडी के यानी कि एलडीसी के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है यानी कि लोअर डिफेंस क्लर्क के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं की परीक्षा पास की होनी चाहिए। कंप्यूटर का सर्टिफिकेट भी आप सभी के पास होना चाहिए यानी कि इंग्लिश टाइपिंग में पैंतीस प्रति यानी कि पैंतीस वर्ड प्रति मिनट और हिंदी टाइपिंग में तीस वर्ड प्रति मिनट आपको कंप्लीट करना होगा दोस्तों। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि अलग अलग पोस्टों के लिए सिंपल और सिंपल दसवीं के पास कैंडिडेट अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के पदों पर यह भर्ती जो निकाली गई है इसके लिए दसवीं के पास और सिंपल और सिंपल आईटीआई का तीन साल का यानी कि आपका तीन साल का आप सभी के पास नॉलेज भी होना चाहिए यानी कि दसवीं का सर्टिफिकेट और आईटीआई का सर्टिफिकेट और उसमें तीन साल का आपके पास नॉलेज होना चाहिए दोस्तों। मैकेनिक मेकर के पदों पर यह भर्ती जो निकाली गई इसके लिए टोटल दसवीं पास के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि एक साल का इनका यानी कि एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए दोस्तों। यानी कि सिंपल बात करेंगे तो दसवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सिंपल और सिंपल दसवीं बारहवीं के पास कैंडिडेट सारे पोस्टों के लिए अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। लोअर क्लर्क के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बारहवीं के पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि मैकेनिक इलेक्ट्रीशियन के पदों पर जो भर्ती निकाली गई इसके लिए सिंपल दसवीं पास और आईटीआई का सर्टिफिकेट भी आप सभी के पास होना चाहिए। अकाउंटेंट के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसके लिए सिंपल दसवीं पास और एक साल का एक्सपीरियंस भी आपके पास होना चाहिए।
दोस्तों और भी जो भर्तियां हैं उन सभी के लिए और जो भर्तियां और भी हैं उनके लिए सिंपल और सिंपल दसवीं पास यानी कि दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि जितने पदों पर भर्तियां टोटल निकाली गई हैं उनके लिए सिंपल दसवीं के पास भी कैंडिडेट अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट चार मार्च दो हज़ार यानी कि तेईस है। और यहाँ पे आप सभी को रजिस्ट्रेशन की यानी कि फॉर्म को कैसे रजिस्ट्रेशन यानी कि अप्लाई करना होगा, रजिस्टर करना होगा, ये भी आप सभी को बताएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट कम से कम दसवीं और बारहवीं पास का मार्कशीट भी आप सभी के पास होना चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि अधिवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताएंगे तो यहाँ पे आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे, यानी कि mode of selection of army यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पुणे ग्रुप सी के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसके लिए सिंपल और सिंपल रिटन एग्जाम यानी कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लिखित परीक्षा आपकी बिल्कुल होगी दोस्तों, यानी कि आपकी यहाँ पे लिखित परीक्षा होने वाली है। आइए इस भर्ती की इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे आप सभी को बताएंगे जो कि इस भर्ती की इंपॉर्टेंट डेट आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि स्टार्टिंग डेट चार फरवरी दो हज़ार तेईस से इस भर्ती की लास्ट डेट आप देख पा रहे होंगे जो कि चार मार्च दो हज़ार तेईस होने वाली है। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सारा कुछ यानी कि फॉर्म को कंप्लीट करने की और फीस जमा करने की भी लास्ट तारीख वही है जो कि चार मार्च दो हज़ार तेईस है। दोस्तों यहाँ पे आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे। आइए दोस्तों बात कर ली जाए एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट के बारे में तो आप देख पा रहे होंगे जो कि एडमिट कार्ड एग्जाम डेट अभी तक निर्धारित कुछ भी नहीं किया गया है, जो कि ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन भी कर पाएंगे। आपकी जॉब केवल इंडिया के पुणे ही राज्य में लगेगी। दोस्तों सिंपल आपकी ये ज़रूर याद रखना है कि आपकी जॉब पुणे ही राज्य में लगेगी। इस भर्ती की एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में आपको बताएंगे तो आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि एप्लीकेशन फॉर्म फीस यानी कि सारे कैंडिडेट का बिल्कुल भी फीस नहीं लगेगा, यानी कि सारे कैंडिडेट का फीस बिल्कुल यहाँ पे फ्री है। इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में आपको बताएंगे तो आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट चार मार्च दो हज़ार तेईस है और यहाँ पे एज में काउंटिंग चार मार्च यानी कि लास्ट डेट तो चार मार्च दो हज़ार तेईस है। और यहाँ पे एज में काउंटिंग के बारे में आपको बताएंगे तो एज में काउंटिंग चार मार्च दो हज़ार तेईस से की जाएगी। मिनिमम एज अठारह वर्ष और मैक्सिमम एज पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे दोस्तों। यानी कि सिंपल बताएंगे आपको तो अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। मैक्सिमम एज तीस वर्ष आपकी होनी चाहिए। यानी कि कुछ पोस्टों के लिए आप सभी को बताएंगे कि कुछ पोस्टों के लिए अठारह से पच्चीस वर्ष और, और भी पोस्ट के लिए यानी कि आप देख पा रहे होंगे ड्राइवर पोस्ट के लिए अठारह से पच्चीस वर्ष यानी कि तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एज में रिलैक्सेशन यानी कि छूट भी दिया जाएगा, जो कि S C S T candidate को पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा। दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आप देख पा रहे होंगे एक सौ उन्नीस पदों पर टोटल भर्तियाँ निकाली गई हैं। दोस्तों यहाँ पे आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे।
यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे जो कि अलग अलग पोस्टों पर यानी कि अलग अलग पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। आप Notification में भी चेक कर पा रहे होंगे टोटल 119 पदों पर ही भर्तियाँ निकाली गई हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे जो कि सिंपल और सिंपल दसवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। एज यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि कुछ पोस्टों के लिए अठारह से पच्चीस वर्ष और कुछ पोस्टों के लिए अठारह से तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों लास्ट डेट तो आप सभी को पता ही है जो कि चार मार्च दो हज़ार तेईस होने वाली इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट चार जनवरी दो हज़ार तेईस है दोस्तों। और जहां कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं यानी कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। जितना दो हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और जहां कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। दोस्तों आप Notification में भी यानी कि आप Notification कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, कैसे देखना होगा, तो ऑफिशियल Notification पे आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं कर पा रहे हैं तो हम आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहे हैं, वहीं से जाकर आप फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन भी कर पाएंगे। और दोस्तों आप सभी को बताएंगे कि आप ऑफिशियल Notification डाउनलोड करके।